स्वागत है दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube channel technical gardening with Abhi में। दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि सर्दियों का मौसम है और फूलों के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा अनुकूल मौसम होता है। इस मौसम में फूल काफ़ी ज़्यादा खिलते हैं, तो उसमें हमें और अच्छे से उन्हें खिलाने के लिए या फिर पौधों को उसके लिए न्यूट्रिएंट्स देने के लिए हमें थोड़ी सी जो चीज़ें करनी चाहिए, तो उसी के बारे में आज बात करेंगे। आज मैं आप लोगों को एक ऐसी compost के बारे में बताऊंगा जो फूलों के लिए आप समझ लीजिए रामबाण है या फिर अमृत है। आपने एक बार डाल दिया तो आपके पौधे पे भर भर के फूल आएंगे। तो कैसे आएंगे फूल, क्या करना है, कौन सी चीज़ हम यूज करेंगे और क्या-क्या उसमें मिलाएंगे, तो ये सारी चीज़ें जानने के लिए आप वीडियो में आखिर तक बने रहिएगा, कोई पार्ट स्किप मत कीजिएगा। और अगर चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आगे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको आसानी से मिलती रहे। तो आइए दोस्तों बात करते हैं हम अपने उस compost के बारे में। तो वो है दोस्तों ये चाय की पत्ती। आप सभी के घरों में ये चाय की पत्ती, चाय बनाने में चाय की पत्ती यूज की जाती है। आप उसी चाय की पत्ती से compost बना सकते हैं या फिर आप ताज़ी चाय पत्ती जो होती है उससे भी बना सकते हैं। तो कैसे बनाना है वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे। और चाय की पत्ती मैं आपको बता दूं पहले कि नाइट्रोजन रिच फर्टिलाइज़र होता है, इसमें नाइट्रोजन की मात्रा काफ़ी अधिक होती है और 0.25 और 0.24% इसमें फास्फोरस और पोटेशियम भी पाया जाता है। तो एक अच्छा बैलेंस्ड फर्टिलाइज़र हो जाता है। तो दोस्तों इसे बनाने के लिए मैंने जो यूज किया है ये है ताज़ी चाय पत्ती। तो इसको हमने पहले पानी में अच्छे से उबाल लिया है। इससे क्या होता है कि जो पानी में इसकी नाइट्रोजन की मात्रा होती है, इसमें बहुत ज़्यादा नाइट्रोजन रिच फर्टिलाइज़र होता है, तो इसकी कुछ मात्रा इस पानी में निकल आती है। और उसके बाद हम इस लिक्विड को भी और ये जो ड्राई चाय की पत्ती बच रही है, इसे दोनों तरी दोनों को हम यूज करेंगे। दोनों को यूज करने का तरीका आगे वीडियो में मैं आपको बताऊंगा और इसमें हमें और क्या-क्या मिलाना है वो भी मैं बताऊंगा। तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, लास्ट तक बने रहिएगा। तो इस प्रकार से देखिए इसे हमें छान लेना है काफ़ी अच्छे से और छानने के बाद ये जो आपको चाय पत्ती दिख रही है इसे हमें धूप में डाल देना है सूखने के लिए। करीब दो से तीन घंटे पूरी तरह से ये ड्राई होनी चाहिए। अब उसके बाद आ जाते हैं दोस्तों, ये जो लिक्विड है उबालने के बाद जो हमें लिक्विड मिल रहा है ये बहुत ही अच्छा फर्टिलाइज़र है पौधों की बढ़वार के लिए। इसको आप इसके चार गुना पानी में मिला के पौधे में डायरेक्ट दे सकते हैं और किसी भी पौधे में जो आपका फूल वाला पौधा है या फल वाला पौधा है या फिर इंडोर प्लांट्स हैं, सभी में ये लिक्विड फर्टिलाइज़र दिया जा सकता है। या फिर आप चाहें तो इसे पौधे के ऊपर फोलियर स्प्रे भी कर सकते हैं। फोलियर स्प्रे के लिए आप एक लीटर पानी में इसे चालीस से पचास एम एल डाल के पौधों के ऊपर फोलियर स्प्रे कर दीजिए। इसके बाद दोस्तों ये जो हमारा चाय की पत्ती है इसे हम किसी बर्तन में डाल के धूप में रख देंगे सूखने के लिए और सूख जाने के बाद इसे हम यूज करेंगे।
तो इस तरह से दोस्तों ये हमने सुखा के रख ली चाय पत्ती और सुखा के इस चाय पत्ती को हम यूज करेंगे।
तो ये देखिए सूखने के बाद ये इस प्रकार से ड्राई हो गई है, काफ़ी अच्छे से यूज करने के लायक। अब इसे हम यूज करेंगे। इसमें मैंने पहले भी आपको बताया कि नाइट्रोजन काफ़ी अच्छी मात्रा में होती है और साथ में थोड़ी मात्रा में फास्फोरस और पोटेशियम भी होती है। तो ये एक बैलेंस्ड फर्टिलाइज़र हो जाता है फूलों वाले पौधों के लिए। साथ में इसमें हम और भी कुछ चीज़ें मिलाएँगे जिससे कि इसकी कार्य क्षमता जो है वो और अच्छी हो जाए, पौधे इसे और अच्छे से ग्रहण करें और उसको अपने बढ़वार में अच्छे से ले सकें। ये देखिए, ये गुड़हल का पौधा है और ये गुलाब का पौधा है। गुलाब का पौधा मैंने पहले भी आपको दिखाया है। इसमें जो फूल मेरे बनते हैं ये काफ़ी लंबे समय तक इसमें लगे रहते हैं। तो इसके लिए आपको ये फर्टिलाइज़र महीने में दो बार यूज करना है, अगर आप दे सकते हैं तो। तो इस प्रकार से देखिए आपको भी फूल मिलेंगे और वो काफ़ी लंबे समय तक आपके पौधे पे टिके रहेंगे। गुलाब के पौधे के लिए चाय की पत्ती का खाद जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि गुलाब के पौधे को एसिडिक मिट्टी पसंद होती है और चाय की पत्ती मिट्टी को एसिडिक बनाने में मददगार होती है। मैं ये जो आप देख रहे हैं ये है मेरे किचन वेस्ट से बना हुआ compost. इसको इसमें चाय पत्ती में मिलाऊंगा। अगर आपके पास किचन वेस्ट compost नहीं है तो आप इसमें बनाना पील फर्टिलाइज़र या पोटैटो फर्ट-, पील फर्टिलाइज़र इसमें मिला सकते हैं, क्योंकि ये दोनों ही फर्टिलाइज़र जो मैं आपको बता रहा हूँ ये पोटेशियम और फास्फोरस रिच फर्टिलाइज़र होते हैं। साथ में ये नाइट्रोजन रिच चाय की पत्ती, तीनों को आपस में मिलाएंगे, बढ़िया एनपीके बैलेंस पर फर्टिलाइज़र तैयार हो जाता है। तो इस प्रकार से आप इन्हें मिला के दे सकते हैं। इनमें से कोई भी चीज़, दो चीज़ें आपस में मिला के इसमें दिया जा सकता है। तो जो ये किचन वेस्ट compost है, अगर ये आपके पास है तो ये सबसे बेस्ट होता है, क्योंकि इसमें आपको सभी तरह के माइक्रो न्यूट्रिएंट्स और, अ, नाइट्रोजन, पोटेशियम, आयरन, मैग्नीशियम सारी चीज़ें इसमें मिल जाती हैं। तो अगर ये है तो ये सबसे बेस्ट है, अगर नहीं है तो आप बनाना पील या पोटैटो पील फर्टिलाइज़र का यूज कर सकते हैं। इन दोनों फर्टिलाइज़र को मिलाने के बाद इसमें हम एक चीज़ और करेंगे, थोड़ी सी, थोड़ी सी मात्रा में फंगिसाइड पाउडर या फिर आप हल्दी पाउडर, राख मिला के इसमें यूज करें, क्योंकि चाय की पत्ती क्या होता है, जब आप बनी हुई चाय से चाय पत्ती निकालते हैं तो उसमें और भी काफ़ी सारी चीज़ें मिली होती हैं, तो थोड़ा सा फंगस का डर होता है। उससे प्रिवेंटिव, प्रिवेंट करने के लिए आप फंगिसाइड पाउडर या हल्दी या राख का यूज कर सकते हैं और इनको आपस में मिला के अच्छे से आपको देने का जो सिस्टम है मैं बताऊं, 10 से 12 इंच के गमले में एक से डेढ़, डेढ़ मुट्ठी के आसपास आप इसमें compost दे सकते हैं ये। और मैं आपको बता दूं कि फिर से एक बार कि गुलाब के पौधे के लिए जो इसलिए ये सबसे बेस्ट फर्टिलाइज़र माना जाता है, क्योंकि गुलाब के पौधे को जो देखिए आप मिट्टी जो होती है वो एसिडिक मिट्टी पसंद होती है और चाय की पत्ती मिट्टी को एसिडिक बनाती है, इसलिए ये फर्टिलाइज़र गुलाब के पौधे के लिए काफ़ी ज़्यादा बेस्ट फर्टिलाइज़र होता है। और इसके अलावा आप किसी भी Flowering plants में जो फूल वाले पौधे हैं उनमें आप दे सकते हैं इसे। तो मैं ये गुड़हल के पौधे में आपको ये फर्टिलाइज़र दे के दिखा रहा हूँ। इसे देना कैसे है, तो मिट्टी की जो ऊपर की सतह है उसकी हमें हल्की गुड़ाई कर लेनी है, मिट्टी को ढीली कर लेनी है। और एक चीज़ मैं दोस्तों आपको और बता दूं कि चाय की पत्ती को डायरेक्ट आप इसमें ना यूज करें बिना बॉयल किए हुए या फिर बिना यूज की हुई चाय की पत्ती को डायरेक्ट यूज़ ना करें, क्योंकि वो नाइट्रोजन की काफ़ी रिच सोर्स होता है और नाइट्रोजन डायरेक्ट काफ़ी ज़्यादा मात्रा में आपके पौधों की रूट्स को मिलेगी तो उससे बर्न होने का खतरा हो जाता है। तो आप जब भी यूज़ करें तो चाय की पत्ती को या तो उबाल लें या फिर यूज़ की हुई चाय की पत्ती यूज़ करें, या फिर आप चाय की पत्ती को नॉर्मल पानी में डाल के करीब एक से डेढ़ दिन के लिए रख दें भिगो के, और फिर उसके बाद उसको छान के उसे यूज कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आपका पौधा किसी भी शौक में जाने से बचेगा और उससे लाभ होगा। तो इस प्रकार से देखिए हमने इस गमले में एक मुट्ठी, मैं आपको ये compost दिखा रहा हूँ, ये इसको हम यूज करेंगे, इसमें डाल देंगे और मिट्टी में अच्छे से इसे मिला देंगे। ऊपर से डालने के बाद मिट्टी को थोड़ी ऊपर से नीचे पलट देंगे ताकि जो compost है वो मिट्टी में अच्छे से मिल जाए। और इसके बाद हम इसमें कर देंगे वाटरिंग। वाटरिंग करने का जो तरीका है वो पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ कि पानी हमें इतना देना है कि जो मिट्टी है वो गीली हो जाए और जो, जो भी हमने compost दिया है उससे जो न्यूट्रिएंट्स निकलते हैं वो पानी के साथ निकल के पौधों की रूट्स तक आसानी से पहुँच जाएं। तो इस प्रकार से हमने वाटरिंग करनी है और इतना वाटरिंग पानी हमें इतना ज़्यादा नहीं देना है कि ड्रेनेज होल से पानी वापस से ड्रेन आउट करने लग जाए, क्योंकि क्या होता है जब ड्रेनेज होल से पानी ड्रेन आउट होता है तो जो भी हमने compost दी हुई है वो उस ड्रेनेज होल के रास्ते बाहर निकल जाते हैं और कंपोस्टिंग करने का कोई लाभ नहीं मिलता है। तो आप जब भी दें वाटरिंग लास्ट में इसका ख्याल ज़रूर रखें कि हमने वाटरिंग उतनी ही करनी है कि वो ड्रेनेज होल से बाहर ना निकले। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। कोई सवाल हो, कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।